आरएसके पोर्टल पर छात्रों का ओलंपियाड के लिए रजिस्ट्रेशन करते समय एक समस्या आ रही है कि हमारी शाला के सभी छात्रों के नाम इसमें नहीं आ रहे हैं। जैसे कि हमें पता है कि ओलंपियाड जो है कक्षा दो से आठ तक के छात्रों के लिए है। अब इसमें यदि हम बात करें तो केवल एक कक्षा के छात्रों के नाम आ रहे हैं, बाकी अन्य कक्षाओं के छात्रों के नाम नहीं आ रहे हैं। जैसे हम स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते हैं और इसमें हम एक कक्षा सेलेक्ट करते हैं, जैसे कक्षा आठ और सौ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कक्षा आठ के जो छात्र हैं उनके नाम आ जाएंगे। लेकिन अन्य कक्षाओं का यदि हम चयन करते हैं तो इसमें नो डाटा फाउंड का मैसेज आता है। आप देखेंगे नो रिकॉर्ड फाउंड। तो सभी क्लास को, जो भी क्लास हम इसमें सेलेक्ट करेंगे कक्षा आठ छोड़कर, सभी क्लास में नो रिकॉर्ड फाउंड का मैसेज आ रहा है। अब ऐसी कंडीशन में क्या करें, तो ऐसी कंडीशन में आपको जो डेटा है इसे सिंक करना होगा। डेटा सिंक करने के ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। जैसे हम ओलंपियाड पर क्लिक करते हैं तो इसमें सेकंड ऑप्शन दिया गया है student data sync with Shiksha portal. इस ऑप्शन पर क्लिक करके शिक्षा पोर्टल पर क्लास वाइज जितने छात्र हैं आपके, उन सभी छात्रों के नाम आरएसके पोर्टल पर आ जाएंगे। अब इसके लिए जैसे हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं स्टूडेंट डेटा सिंक पर, सेकंड जो ऑप्शन है, जैसे हमने क्लिक किया तो आप देखेंगे कि हम लॉग आउट हो चुके हैं और लॉगिन पेज पर आ गए हैं। अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना है, लॉगिन ज़रूर करके फिर से डेटा सिंक करना है, क्योंकि अब हम दूसरे सर्वर में लॉगिन होंगे। आप देखेंगे ऊपर जो एड्रेस बार है इसमें rskmp1.in लिखा हुआ है। हमने नॉर्मली जो लॉगिन किया था rskmp.in पर किया था, लेकिन आरएसके पोर्टल का सेकंड सर्वर है rskmp1.in, इस सर्वर पर आपको लॉगिन करना होगा। अब हमने इसके लिए जैसे हम यूज़र नेम और जो पासवर्ड है वो फिल करेंगे और जो कैप्चा कोड दिया है इसे हम सेम फिल कर लेते हैं और इसके बाद में हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे। हमने कैप्चा कोड फिल कर दिया, लॉगिन पर क्लिक करते हैं। अब हम RSK M P one जो सर्वर है, जो पोर्टल है, इसमें लॉगिन हुए हैं। अब फिर से हम ओलंपियाड इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और स्टूडेंट डेटा सिंक सेकंड जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देंगे, student data sync with Shiksha portal. अब हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जो क्लास है यहाँ पर आप क्लास सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छा होगा कि ऑल पर इसे रहने दें और सिंक स्कूल डिटेल इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक सक्सेस का मैसेज आएगा, update student data updated successfully, तो आपको ओके कर देना है। अब आप चेक कर सकते हैं कि ओलंपियाड रजिस्ट्रेशन के लिए आपकी शाला के छात्र आ रहे हैं या नहीं। तो हम स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके उपरांत अब यहाँ से चूँकि कक्षा आठ के छात्र तो आ रहे थे, हम अन्य कक्षाओं को सेलेक्ट करेंगे, जैसे कक्षा छः सेलेक्ट करते हैं और सौ पर क्लिक कर देंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कक्षा छः के छात्र आ चुके हैं। इसी प्रकार जो अन्य कक्षाएं हैं उन्हें भी आप सेलेक्ट करके चेक कर सकते हैं। जैसे कक्षा दो हमने किया, यहाँ पर आप देखेंगे कक्षा दो के जितने छात्र हैं उन सभी के नाम आ गए हैं। तो इस प्रकार से शिक्षा पोर्टल का जो डेटा है वो हम आरएसके पोर्टल पर ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए ध्यान रखना है कि आपको आरएसके पोर्टल जो सर्वर वन है rskmp1.in, इस पोर्टल पर लॉगिन करके डेटा सिंक करना होगा, तभी आपकी शाला के सभी छात्र इसमें आ जाएंगे।
ये थी ओलंपियाड के लिए छात्रों को जोड़ने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।